तिके साथ अगले कॉलर से हम बातचीत करते हैं, बिहार से अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए है, राकिश जी ने हमें कॉल किया है, जी बताएं क्या समस्या है आपके साथ? वो जमारतर रहता है, और उब्यास बनता है, जी? आपकी ? उम्र होग 32 साल के उम्र है पेट की समस्या ब्लेट पितनी है उम्र होती हे 30 साल की उम्र है पेट की समस्या है इो में पंची शाल तुम्हें तो आदमी मायूस हो जाता है, बुढ़ा हो जाता है, और एक नुस्ता मैं आपको बता रहा हूँ, आप लिख लें, देखिए, एक चीज आती है, लाजवन्ती, सब जानते हैं, बड़ी मशूर चीज है, लाजवन्ती के बीज आते हैं, बहुत बारिक बारिक, अग कैसी चीज है, लाजवन्ती के बीज, लाजवन्ती कहते हैं इसे, लाजवन्ती और एक चीज आती है, रसवन्ती, ये एक गम टाइप की चीज है, लाजवन्ती, रसवन्ती, कत्था, कत्था है जो पनवारी पान पे लगाता है, ये सूखावा कत्था मिलता है, सो सो ग्राम स लाजवंती रसवंती कथा और गौन मौरिंगा सफेद लिखना आप लाल वाला मतले ना गौन मौरिंगा सफेद होता है इस वसोग्राम लेकर पाउडर बना लें और इसकी गोलियां बना लें चना या मतर के बराबर या उससे कुछ बड़ी और एक सुबा एक शाम खाया करें पानी से बगार चर्बी के दूस से या जूस से भी ले सकते हैं अगर आप रही सादमी हैं और ये मेटेरियर खतम होने से पहले आपकी बीमारी का ठीक होना मुम्किन है कोर दर्शक हमारे साथ कोटा राजस्तान से जुड़ गये हैं आई उंसे बातशीत कर लेते हैं हमारे साथ हैं गौतम जी क्या सवाल करना चाहते हैं आप क्या पता करना था मेरा जी क्या पता करना चाहते हैं इसके बारे में आप अलब ये जेतुन का सिर्का किस चीज में काम आता है जी ठीक है छो दीए एक फल जो खाड़ी के मुलकों पैदा होता है और उसको एक प्रोसेस के तहर सिर्का बना रेते हैं जैसे यहां गन्ने का अंगूर का सेप का सिर्का बनाते हैं ऐसे यह एक फल है जिसका सिर्का बनाते हैं लेकिन यह पेट की खराबी के लिए पेट के इंफेक्शन के लिए आतों के इंफेक्शन के लिए लीवर के लिए लीवर की तमाम बीमारियों के लिए और कॉलिस्टॉल के लिए और डाइबिटीज के लिए इस्तेमाल करते हैं दिन में एक या दो बार ले सकते हैं पानी से पानी में मिलाकर बहुत तेज होता है तो दो तीन चम्मच एक गिलास पानी में डाल कर अगर इस्तिमाल किया जा तो डाइवटीज भी इस्तिर रहती है और कॉलिस्टॉल का दुश्मन है और प्लेट प्रेशर को ठीक करता है हार्ट ब्लॉकिज इसकी वज़े से हमें बाइपास सर्जरी ऑप्रेशन कराना पड़त है अगर पांच्छे महीने ले लिए जाए तो इससे निजात मिल सकती है इसी के साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ी हुई है रमा जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से उनसे बातचीत करते हैं रमा जी बताएं क्या सवाल करना चाहती है आप मैं ने हकिम जी से पूछना है कि मुझे डॉक्टर ने गठ्षिय रवताई है जी और मेरे तो है पैरों में हातों में की उंगलियों में सूजन आ जाती है जी और जोक्र ने जे कहिए जे गठ्षिया है ये हमेशा के लिए रहेगी ठीक नहीं होगी ओमर कितनी है रमा जी आ है ये मुझे थोड़ा ब्लाइट पेशर भी रहता है अच्छा ये जो जोडों का बता रहे हैं गठ्षिया ये कब से है आपके साथ परिशानी में इसको आठ महीने हो गया है कैस्टिंग में अनों ने आप गठ्षिया बताई है जी जी छोटी वाले जोडों की गठ्षिया है आपको चीक है अच्छा देखिये आपको तो बहुत ताजी ताजी गठ्षिया है मतलब एक साल भी नहीं हुआ है जो अगर प्रोग्राम देखती हैं तो पांच-पांच दजदस साल पराने लोग भी अच्छे हो जाते हैं अगर वो अच्छी तरह इलाज करें देखिये गठ्षिया जो है वो खट्षिया पर पहुंचा देता है अदमी को ऐसे गाउं की मिसाल है तो इसका इलाज है लेकिन पांच-छे महीने आप करेंगे तब इलाज है और थायराट का भी इलाज है वो भी ठीक हो सकता है एक एक करके कर लें जो आप बहतर समझें एक निसका ब बनाएं देखिए अलसी ले ले लिजे पांच-छेसो ग्राम और उसको पौडर बना लीजे हलकासा भून के अलसी और एक चमच अलसी रोज सुबह और शाम खाया करें और सो दो सो ग्राम आप ले लीजे गौंद सिया एक गौंद आता है जिसे गौंद सिया या काला सिखाएं तो इसमें एक या दो चुटकी गौंसिया मिला लें बड़ा कड़वा होता है बहुत ही कड़वा इंतहाई कड़वा होता है बड़ा मतलब साथ अच्छा नहीं होता उसका लेकिन फाइदे में मैंने ऐसी अपनी जिंदगी में के अनुभाव में कोई दवा नहीं देखी जो गठिया को भी आप से दूर कर देता है ये गठिया का इलाज है समझते हैं आप अलसी पीस के अलग रखें हलका सा फून के एक चम्मच लें उसमें एक या दो चुटकी गौंसिया मिला के दिन में दो बार खा सकते हैं खाने के पश्चात बगए चर्बी के दूस से या पानी से लिया करें आपको फाइदा होना मुम्किन है और इस वक्त एक और कॉलर राजधानी दिली से हमारे साथ जोड़ गए है हमारे साथ है हाजर अली साहब बताए क्या सवाल करना चाहते हैं आप मैं मुझे बबाशीर है और बबाशीर जो है वो है उसकी बादी वाली मेरे नीचे उन्हें लेटरिंग करते हैं गुदा हिए थोड़ा भार में अधीर लिया दिया है जी आप दस लेने के बाद से है फिर चाहता है कि पट्टी या पाइट रेखना पड़ता है उम्र कितनी है आपकी तो कोई युनानी दवा इनके लिए या जिस तरह की प आप फ़्या को लगता है उससे आदा खाना करें और जो बी खाना कहें वह collectively ही रेखना जो में चैसीडा उसाए प्छां नहीं और द्वा पर के पार प्टना केफ्षुल पी कर सुर्ष शाल art क क्हाने के बाद ऑंप निया पहले भी ले ले सकते हैं पानी के साथ ले और ए मेथी 500 ग्राम मेथि का दाना और इसको पौडर बना ले ज्यादा बारीक न करें तोड़ा मोटा मोटा सा रहा है सूजी होती ऐसा तो बहुत अच्छा मेथी दाना को पौडर बनाए और एक रसाएं आता है जैतून का रसाएं जैतून का नमक भी कहते है इसे आसान लेंग्व में इसको कहते हैं एस्टेक जैतून ये देखने में नमक होता है लेकिन खाने में नमकी नहीं होता है ये सौ गिराम या जेड़ सौ गिराम इसे मिलाकर पाउडर बनाएं और आदे से एक चमच दिन में दो बार खा सकते हैं आदा आदा चमच शुरू करें और आपको ऐसा दिल्ली से मीना जी क्या सवाल करना चाहती है आप अब नमशकर तो डॉक्टर नोटाया, उनके सिर में खुन जम गया है, तो किस टेम वो ब्योश्व हो जाती है, जे, उम्र कितनी है उनके? 65, 65, जे, एक तांग की बड़ी प्रॉल्म है, उनके एक तांग कमर से होती ही, नीचे पैर तक बहुत दुखती है, कापी इलाज कराया, पर कहीं और सिर में कहते हैं, जिर्गे इंखेक बारी तो खुन जमा हुआ है, तो वो भ्योश्वी हो जाती हैं कई बार, फिर फोड़ी पानी बारी डालते हैं, वीपी की मुझे गोली डालते हैं, तो वो नॉर्वल हो जिसी है, बड़ी महरबानी होगी आपकी. आप बड़ा ठीक से सुनिये, बड़ा अच्छा लगा आप अपनी मा की इत्ती फिकर कर रही हैं, और इनके ये दोनों रोग ठीक हो सकते हैं, दिखिए, जो हमारे कमर से लेकर टांगों की तरफ कोई दर्द होता है, नर्व में, तो इसे साइटिका कहते हैं, हमारे कमर की ड घर में वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए, जो अपनी जरुरत वो उस पर बूरी करें, नहीं है तो लगवा लिजे, तो बहुत जरूरी है, ये उनके लिए, दूसरा कैप्सुल टी केर, टी फोर टाइगर, आप उन्हें दिया करें सुबा शाम, और अगर जल्दी भी महीने फायदा हो जाता है, तो वो तीन चार महीने इलाज करें, ताके इससे निजात मिल सके है ममी को, आपकी और ये जो ब्लेट पेशर और ये खूण का जमना, ये चर्बी का जमना, ये चर्बी का होना, या हार्ट ब्लॉकिश होना, ये सब के लिए बहुत अच्चा एक जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का जो है ये लिक्विट है और इसे तीन चम्मच रोजाना पानी में मिला कर आप उन्हें पिला दिया करिए आपकी सारी समस्यां का निदान मुम्किन है एक और द्रशक हमारे साथ जोड़ गई है फरीद अबाद से, विद्ध्या जी ने हमें कॉल किया है, विद्ध्या जी आप बताएं किस तरह की परिशानी है जिसे आप जूज रही हैं?? न्मस्ते जी न्मस्ते विद्ध्या जी कैसी है?? हाट जी ठीक, मैं ने दो बारी दवाई मैंगवाई है अब द news आर्क है जी मेरेको फर्क को है पर है न मेरेको हातों पहरों पर पर नал अलेरेजिश ये हो जाती है जी ठीक है thank you बोलिये पूरी बात बोलिये ले पूरी दौई मैंने खा लिये फर्क है ठीक, अच्छा देखिए, तबाई और एक दो महीने खाईए आप, और एक चुटकी जो खाने वाला सोडा है, रोजाना, एक चुटकी में इतना आए, पानी में मिलाकर आप पी लिया करिये, तो कोई ऐलर्जी बगरा भी होगी, तो उसका भी ठीक होना मुम्किन है, आपको बहुत मुबारक, बहुत जल्दी भगवान ने आपको फायदा दिया, और मुझे बहुत अच्छा लगा के आपने हमें फी सर, मैंने अपने हस्वेंड के बारे में पूछना है, उनकी न उमर्च शपन साल है, और उनको न हार्ट की प्रोग्लम है, उनकी हार्ट पंपिंग काम करती है, हार्ट कम काम करता है, जी ब्लॉकिज तो नहीं बताएं डॉक्टर ने, हार्ट ब्लॉकिज तो नहीं बताएं हैं, कहीं चर्वी, हार्ट ब्लॉकिज नहीं एक नस ब्लॉक बताई थी, बाकि उनको ना तो स्टंड पढ़ सकता है, डॉक्टर कहते हैं ना बाइपास सर्जरी हो सकती है, ठीक है, देग तो इस टनंड डालते हैं या बाई-पास सरजरी करते हैं, एक ऐसा निसका जो इतना कामियाब है के जिसने भी इस्तमाल किया, इसको फाइदा होता है, मैं अपनी पुरी जिंदगी में ऐसा अच्छा निसका शेर करता जा रहा हूँ, आपको भी फाइदा हो तो आप भी शेर क का लें अपने हाथ से बना के दें अपने पती को बहुत खुश होगा पती भी और भगवान भी एक लीटर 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 लहसन का रस एक लीटर अद्रक का रस और एक लीटर जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का ही डालें उसमें इसको मिक्स कर दें यह पांच महीने की दवा जो block है वो पहले महीने से कुलने लगेगी पांच महीने होते होते उनका रोग मुप्थ होना मुमकिन है blood pressure से भी निजात मिलेगी heart blockage से भी कालिस्टॉल से भी और बहुत सारे आने वाले खत्रों को दूर कर देगी